कौन Kanhaiya Kumar? मैं Kanhaiya Kumar को नहीं जानता हूँ।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। जेएनयू के पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष Kanhaiya Kumar कल देर शाम कांग्रेस में शामिल हो गए। आपको पता है, कांग्रेस में शामिल होते ही Kanhaiya Kumar ने काफ़ी सारी बातें कही हैं। उन्होंने ये तक कह दिया है कि लोकतंत्र को बचाना है और कांग्रेस जो है वो देश की सबसे पुरानी पार्टी है। वहीं कांग्रेस भी Kanhaiya Kumar के आ जाने से काफ़ी खुश है। लेकिन बिहार में जो कांग्रेस की सहयोगी पार्टनर है, जो सहयोगी दल है RJD, क्या वो खुश नहीं है? RJD को तो स्वागत करना चाहिए था, लेकिन RJD ने तो बड़ी बेइज्जती कर दी है Kanhaiya Kumar की। हम इस वीडियो में आपको दिखाने जा रहे हैं RJD के मुख्य प्रवक्ता सब विधायक bhai birendra ये कह रहे हैं कि कौन है Kanhaiya Kumar, मैं नहीं पहचानता। सोचिए, क्या ये बेइज्जती नहीं है? Kanhaiya Kumar एक तरफ जहां कांग्रेस में आते हैं तो कांग्रेस को खुशी होती है, तमाम जो अलायंस पार्टनर हैं महागठबंधन के, उन सभी ने इस पर खुशी जाहिर की है। लेकिन RJD की ओर से ना तो अब तक मुबारकबाद दी गई है, ना ही अब तक बधाई दी गई है Kanhaiya Kumar को या कांग्रेस को। और अब तो उल्टा पूछा जा रहा है कि कौन है Kanhaiya Kumar. क्या कुछ bhai birendra कह रहे थे, जो वीडियो काफ़ी वायरल हो रहा है, ज़रा सुनिए।
Kanhaiya Kumar कांग्रेस में जा रहे हैं, इस बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
कौन Kanhaiya Kumar? मैं Kanhaiya Kumar को नहीं जानता हूँ। कौन Kanhaiya Kumar है, कहाँ जा रहे हैं, नहीं जा रहे हैं, हम इसके बारे में जानकारी हमको नहीं है। किस Kanhaiya Kumar की चर्चा आप कर रहे हैं?
तो आपने सुना bhai birendra ने क्या कुछ कहा है। अब इस वीडियो पर JDU ने बोलना शुरू कर दिया है। JDU के प्रवक्ता निखिल मंडल ने कहा है कि एक तरफ जहां Kanhaiya Kumar के आ जाने से कांग्रेस गदगद है, काफ़ी खुश है, वहीं दूसरी ओर RJD के मुख्य प्रवक्ता bhai birendra तो उन्हें पहचानने से भी इनकार कर रहे हैं। सोचिए, जो ट्वीट हम आपको दिखा रहे हैं इस वक्त, आप देख भी रहे होंगे निखिल मंडल ने क्या कुछ लिखा है Twitter पर। साफ साफ उन्होंने लिखा है कि कहीं नौवीं फेल को पीएचडी वाले से डर तो नहीं लगने लगा है, डर तो नहीं सताने लगा है। खैर, ये मामला राहुल गांधी और तेजस्वी यादव का है, इससे JDU को क्या मतलब। इसमें साफ साफ निखिल मंडल ने लिखा है, आपने देख भी रखा है Twitter को, ट्वीट की तस्वीरें को जो हम आपको दिखा भी रहे हैं इसे। तो ऐसे में अब राजनीति शुरू हो गई है। देखना ये होगा कि आने वाले समय में तेजस्वी यादव फिलहाल तो बिहार में नहीं है, जब वो बिहार आते हैं तो क्या वो Kanhaiya Kumar को बधाई देंगे या नहीं देंगे, क्योंकि RJD के मुख्य प्रवक्ता bhai birendra ने तो पहचाने से भी इनकार कर दिया।
Kanhaiya Kumar कांग्रेस में जा रहे हैं, इस बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
कौन Kanhaiya Kumar? मैं Kanhaiya Kumar को नहीं जानता हूँ। कौन Kanhaiya Kumar है, कहाँ जा रहे हैं, नहीं जा रहे हैं, हम इसके बारे में जानकारी हमको नहीं है। किस Kanhaiya Kumar की चर्चा आप कर रहे हैं?
कल से लेकर आज तक एक तो RJD की ओर से बधाई नहीं आती है, कोई उस पर प्रतिक्रिया नहीं आती है। वहीं दूसरी ओर RJD के मुख्य प्रवक्ता जब पूछ रहे हैं कि कौन है Kanhaiya Kumar, जेएनयू छात्र संघ के पूर्व अध्यक्ष हैं, यहाँ तक कि बिहार विधानसभा चुनाव के वक्त भी हमने देखा है कि जब महागठबंधन चुनावी मैदान में उतरा था, उस वक्त भी Kanhaiya Kumar ने दो चार रैलियां भी की थी। तो ऐसे में क्या RJD के लोग नहीं जानते हैं कि Kanhaiya Kumar कौन है, या फिर JDU के प्रवक्ता निखिल मंडल जो ट्वीट करके बता रहे हैं असल बात वो है। देखना ये होगा कि सियासत तो गरमाएगी इससे आगे RJD और कांग्रेस के अलायंस पर भी कुछ फर्क पड़ेगा या नहीं, या फिर अब दोनों ही अपनी अपनी विचारधाराओं के साथ साथ हो पाएंगे, कहना मुश्किल है। लेकिन ये जो Video Viral हो रहा है कहीं ना कहीं इससे साफ दिख रहा है कि RJD ने बड़ी बेइज्जती कर दी है Kanhaiya Kumar की। स्वागत तो किया नहीं, बधाई दी नहीं, उल्टा बेइज्जती कर दी। क्या अलायंस पार्टनर होने का सही धर्म निभाया RJD ने? हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। इसके अलावा Twitter हैंडल पर Live Cities को फॉलो करें। धन्यवाद।